नमस्का दोस्तों स्वागत है आप सभी का इन खबर पर बजट पेस होने के बाद आज से यानि के अगस्त महिने की सुरुआत हो चुकी है और एक अगस्त दोहजार चोविस को एलपीजी गैस सिलेंडर पर महंगाई का जटका लगा है जी हाँ बजट के बाद की कीमतों में आ परवार को पहली तारिक से कॉमर्सियल एलपीजी सिलेंडर पर आठ रुपे पचास पैसे तक मागा हो गया आयोसियल की वेबसाइट के अनुसार दिल्ली से लेकर मुंबई तक कॉमर्सियल गैस सिलेंडर की नई किमते एक अगस्त दोहजार चोविस को सुबच बज़े से लागू कर दी गई है ताजा बतलाव के बाद अब राजधानी दिल्ली में 19 कीलो वाला एलपीजी सिलेंडर 1646 रुपे से बढ़कर 1652 रुपे 50 पैसे का हो गया है यहाँ पर प्रति सिलेंडर 6 रुपे 50 पैसे की बढ़ोती की गई है कोलकाता की अगर बात करें तो कामर्सि 1664 रुपे 50 पैसे में मिलेगा मुंबई में इस सिलेंडर की कीमत आज से 7 रुपे बढ़कर 1605 रुपे हो गई है जो अब तक 1598 रुपे थी इसके अलावा चिन्नाई में भी एलपीजी सिलेंडर के दाम बढ़े हैं पहली तारीक से यहाँ पर 1809 रुपे 50 पैसे का मिलने वा कमर्सियल गासिलिंडर की कीमतों में कटावती की थी और आजाने दिली में 19 किलो demandé के दांग tv तक कम हो गये थे तब ताजह बतलाव के बाद दिली में कमर्सियल सिलेंडर की कीमत 1676 रुपे और कोलकाता में ये 1787 की जगा 756 रुपए, चिन्नाई में कामर्सियल सिलेंडर 1840 रुपए 50 पैसे की जगा 1809 रुपए 50 पैसे और मुंबई में इसका दाम 1629 रुपए से घट कर 1598 रुपए पर आ गया था एक ओर चहां 19 किलोग्राम वाले कामर्सियल गैस सिलेंडर की कीमतों में लगातार बदलाव देखने को मिला है तो वहीं दूसरी ओर आयल मार्केटिंग कंपनियों ने लंबे समय से घरेली गैस सिलेंडरों की कीमतों कोई अथावत रखा हुआ है केंदर सरकार ने मैला दिवस पर बड़ी रहात देते हुए 14 किलोग्राम वाले घरेलू गैस सिलेंडर पर गुपताओं को बड़ी रहात दी थी इसके बाद डोमेस्टिक लपीजी सिलेंडर के दाम 100 रुपे तक कम हो गयते फिलाल तब से इन सिलेंडर की कीमतों में कोई बदलाव नहीं किया गया है और दिल्ली में एक सिलेंडर की कीमत 803 रुपे, कोलकाता में 829 रुपे और मुंबई में 802 रुपे 50 पैसे और चेन्नाई में 818 रुपे 50 पैसे पर बरकरार है